हेलो एवरीवन, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे और अच्छे होंगे। new tips न्यू हैक के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स। तो आज का टिप्स बहुत ही धमाकेदार है, बहुत ही काम का टिप्स है, स्किप कर कर नहीं देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ती हूँ। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले कहना चाहती हूँ फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो और शेयर भी करना। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डब्बा है प्लास्टिक का। तो इस तरीके के डब्बा जैसे कि हमारे घर में तो बहुत सारा इकट्ठा हो ही जाते हैं और फिर हमें इसे क्या करते हैं, जब इकट्ठा बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो हम इसे फेंक देते हैं कबाड़ समझकर, और फिर इसे जैसे कि सोचते हैं ये तो अब कोई काम में आएगा नहीं, इसको अब फेंक देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो है ना प्लास्टिक का डब्बा, इसे हमें क्या करेंगे, जैसे कि ये आ जाता है मिठाई का डब्बा हो या फिर ये तो मेरा डब्बा जो है सनपापड़ी का डब्बा है, तो इसे हमें क्या करना है, हम इस तरीके से आपके पास आप इस तरीके से लगा सकते हो, कोई चीज़ से भी निशान आप लगा लेना फ्रेंड्स इस तरीके से। जैसे कि देखिए निशान लगाने से एक होता है क्या, हमारा जो कट होगा वो इधर उधर नहीं होगा, अच्छे से कटिंग होगा। तो चलिए सीजर के मदद से हम इस डब्बे को इस तरीके से कट कर लेते हैं। और ये जो है देखिए यहाँ पे बहुत ही आसानी से ये कट जाएगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इस तरीके से कट कर लिए हैं, पूरे डब्बे मेरा इस तरीके से कट हो गया है। अब हम दिखाते हूँ कि ये कितना अच्छा लग रहा है देखकर, ये जो हम कटिंग किए हैं तो बहुत ही अच्छा लग रहा है देखकर। देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा जो हमें हो गया है इधर उधर कटिंग, तो हमें उसे सेविंग कर लेना है, इसको थोड़ा सा हमें सेव कर लेना है। जैसे कि जो बड़े बड़ा छोटा हो गया है उसको हमें सही से कर लेना है, थोड़ा सा कट कर कर। उसके बाद हम यहाँ आ गए हैं, थोड़ा सा गैस जलाएंगे, उसके बाद रड को गर्म कर लेंगे। एक लोहा का रड लेना है और देखिए कितना अच्छे से ये कटा है और बराबर भी हो गया है मेरा, और देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये रड गर्म हो गया है। अब इसे हमें क्या करना है, छोटे-छोटे जो है हमें इसमें छेद कर लेना है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें पूरे थोड़ा-थोड़ा जगह छोड़-छोड़ कर हम इस तरीके से छेद कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये छेद हो गया है कुछ इस तरीके से। और फिर जो है और बहुत ही आसान से ये छेद हो जाता है फ्रेश, ठीक है। तो फिर यहाँ पे जो है ना हमारा ये हो गया। देखिए अब हमें इसमें क्या रखना है, जैसे कि आप किचन में भी रख सकते हो, इसके नीचे जो इसका ढक्कन है वो भी आप रख सकते हो। तो ये किचन में रख सकते हो इस तरीके से, जैसे कि बर्तन धोने का ब्रश होता है, साबुन होता है, आप इस तरीके से रखते हो तो वो गलता नहीं है, नीचे से पानी निकल जाएगा। या फिर आप इस तरीके से बाथरूम में भी रख सकते हो। तो देखिए बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो गया है ना एक डब्बे से। तो ये तो बहुत ही अच्छा लगेगा, इसके अंदर ढक्कन रखकर आप किचन में रख सकते हो और किचन का ब्रश, साबुन ये सब रख सकते हो, तो ये नहीं गलेगा।
चलिए फ्रेंड्स, अगले टिप्स देख लेती हूँ कि ये क्या है। जैसे कि आप अक्सर होता है घर में, अक्सर घर में सुई और धागा रहता ही है। तो क्या होता है, जब भी हमें छोटे मोटे सिलाई करना होता है तो फिर हमें सुई धागा का तो हेल्प लेना ही पड़ता है और फिर हमें यूज भी करना पड़ता है। उसके बाद फिर हम इस तरीके से कितना भी अच्छे से हम क्यों ना रख दें, क्या होता है फिर वो एक दूसरे से उलझ जाता है और फिर एक दूसरे में जाकर वो फंस कर फिर हमें जिस समय अब हमें काम लगा कि हमें ये कलर नहीं, ये कलर चाहिए, तो उस समय हमें छुड़ाने में भी बहुत टाइम लगता है और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ले लेना है एक डब्बा इस तरीके के। तो देखिए प्लास्टिक का डब्बा है, मेरे घर में था इस तरीके के, तो फिर हम इस ले लिए हैं और थोड़ा सा हमें लेना है डबल टेप इस तरीके से। तो हमारा यहाँ पे डबल टेप भी लास्ट है और हम इसमें चिपका लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देखिए घर पे तो है, नहीं तो फिर आप मंगा सकते हो, ये मिल जाता है मार्केट मार्केट में। तो बस यहाँ पे फ्रेंड्स छोटे छोटे हमें कट करना है और कट कर कर हमें थोड़े थोड़े दूर पे हमें इस तरीके से डब्बे में चिपका देना है। देखिए कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम चिपका लेंगे सारे जितने भी हमारे जो है ये टेप उतना चिपका लेंगे। और चिपकाने के बाद देखिए ये जो बनकर तैयार होगा ना, ये बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार होगा और बहुत ही अच्छा ये देखने में लगता है, ठीक है ना। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरीके से हम कट लगा लिए हैं और सारे में चिपका लिए हैं। और फिर यहाँ पे हमें एक टेप ढक्कन में भी चिपकाना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे जो है हमारे जितने भी धागे वो इस तरीके से हम इसमें चिपका देंगे, टच कर देंगे तो फिर ये यहाँ से हिलेगा नहीं। ये डबल टेप है ना, बहुत ही अच्छे से पकड़ लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम चिपका दिए हैं। तो बस फ्रेंड्स मेरा इस तरीके से सेट हो गया है सारा रील। तो फिर देखिए फ्रेंड्स हमें जिस समय जो कलर का काम आएगा उस समय हम इस तरीके से ले सकते हैं। और फिर हमारा सुई सुई को देखिए इस तरीके से हम इसमें भी टच कर कर और रख देंगे। सुई यहाँ से निकलेगा नहीं क्योंकि इसमें जो है चिपक गया है तो वो जल्दी नहीं छूटेगा। और फिर हम इस तरीके से हम लगा कर रख सकते हैं। और फिर बस जिस समय हमें काम लगेगा उस समय हम इस तरीके से निकाल भी लेंगे। तो फ्रेंड्स कैसा लगा मेरा ये टिप्स ज़रूर बताना फ्रेंड्स। और हाँ, कौन सा टिप्स आप लोग को पसंद आया है ये ज़रूर बताना कमेंट्स बॉक्स में फ्रेंड्स। तो चलिए अगले टिप्स देखती हूँ, बहुत ही कमाल का टिप्स है। जैसे कि यहाँ पे चूड़ी, पुराने चूड़ियाँ या फिर मेटन कोई सा कोई सा भी हो तो इस तरीके से हमारे घर में पड़ा हुआ ही रहता है। जैसे कि हम उसको यूज नहीं कर रहे हैं तो उसको हम किस तरीके से यूज करेंगे। जैसे कि यहाँ पे सिलेंडर है तो हम इस तरीके से फर्श पर या कहीं पे भी रखते हैं ना, तो फिर एक महीना तक एक ही जगह रहता है। फिर हम लोग पोछा लगाते हैं साइड में, तो वहाँ पे क्या होता है कि इस तरीके से जो है नीचे में दाग धर लेता है, ठीक है। नीचे में जो है बहुत ही ज़िद्दी दाग धर लेता है और फिर जो है हमें वो साफ़ नहीं होता है। कितना भी साफ़ क्यों ना कर लो, वो साफ़ नहीं होता है। तो देखिए एक टिप्स है जो कि इस तरीके से चूड़ी और फिर मेटन, सबसे अच्छा मेटन रहेगा। इस तरीके से आप पुराने मेटन हो जाते हैं ना, एक आता है जो वो, तो फिर आप इस तरीके से रख सकते हो सिलेंडर में, फिर दाग नहीं धरेगा। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना।